दोस्तों, आज हम तैयार करेंगे नवरात्रि के लिए दही वाले आलू की सब्जी और साथ ही साथ तैयार करेंगे व्रत वाले पराठे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं व्रत के लिए बहुत ही बढ़िया सब्जी और पराठे। सबसे पहले हम बनाएंगे दही वाले आलू की सब्जी, जिसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है और कढ़ाई में डाला है दो चम्मच शुद्ध देसी घी। और घी हो गया है गरम तो घी में डालेंगे आधा चम्मच जीरा, दो कटी हुई हरी मिर्च और दोनों को हमें यहाँ पर चलाते हुए अच्छे से भून लेना है। हरी मिर्च और जीरा हमारा भून गया है तो अब हम इसमें डाल देंगे दो उबले हुए आलू। आलूओं को मैंने हाथों की मदद से अच्छे से मैश कर लिया है और अब हमें हाई फ्लेम पे आलूओं को लगभग एक से दो मिनट तक चलाते हुए अच्छे से भूनना है। आलू यहाँ पर हमारे अच्छे से भुन गए हैं तो अब हम इसमें डालेंगे एक cup dahi. मैंने एक cup dahi लिया है और दही में एक cup पानी डालकर इसको पतला कर लिया है और साथ ही साथ डालेंगे एक चौथाई चम्मच व्रत वाला नमक। अब हमें करनी है अपने हाथों की एक्सरसाइज, क्योंकि ये जो सब्जी है इसको हमें लगातार चलाते रहना है। अगर आप लगातार चलाएंगे नहीं तो सब्जी फट जाएगी। तो इसको हमें जब तक उबाल ना आ जाए तब तक चलाते रहना है। तो सब्जी में यहाँ पर उबाल आना स्टार्ट हो गया है, आप देख सकते हैं उबलने लगी है। तो गैस को कर देंगे हम लो और लो फ्लेम पे सब्जी को हमें लगभग पाँच मिनट तक उबालना है। तो पाँच मिनट हो गए हैं और सब्जी यहाँ पर हमारी हो गई है बनके तैयार। गैस को कर देंगे हम बंद और चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर और कर लेते हैं अपने पराठे बना के तैयार। पराठा बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं और आलूओं को कर लेना है मैं कद्दूकस। यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखना है कि आलूओं को कद्दूकस ही करें, हाथ से ना फोड़ें, नहीं तो आलूओं में गुठलियाँ रह जाएंगी। कद्दूकस होने के बाद आलूओं में डालेंगे हम डेढ़ cup व्रत वाला आटा। मैं यहाँ पर एक कुट्टू के आटे का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप कोई भी व्रत के आटे का इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही साथ डालेंगे एक चौथाई चम्मच व्रत वाला नमक, यानी कि सेंधा नमक। और सारी चीज़ों को यहाँ पर हमें अच्छे से मिला लेना है। मिलाने के बाद अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और पानी डालकर डो तैयार करेंगे। तो आटा यहाँ पर हमारा हो गया लग के तैयार। अब हम यहाँ पर साइड में डाल देंगे दो चम्मच व्रत वाला सूखा आटा और डो में से लेंगे हम छोटा सा पोर्शन और हाथों की मदद से गोल गोल घुमाते हुए करेंगे पेड़ा बना के तैयार। और अब हम पेड़े के ऊपर डालेंगे थोड़ा सा सूखा व्रत वाला आटा और बेलन की मदद से बेलते हुए हम यहाँ पर करेंगे पराठा बना के तैयार। तो हमें यहाँ पर एकदम हल्के हाथों से बेलना है, टाइट हाथों से नहीं बेलना है, नहीं तो ये जो हम पराठा बना रहे हैं ये फट जाएगा। तो मैंने यहाँ पर इसी तरीके से दो पराठे बना के तैयार कर लिए हैं। अब बारी है इनको सेकने की। तो सेकने के लिए मैंने तवे को अच्छे से गर्म कर लिया है। गरम गरम तवे पे हम बिला हुआ पराठा डालेंगे। पराठा जब नीचे से सिक जाएगा तब हम इसको पलटेंगे और पलटने के बाद पराठे के दोनों तरफ घी लगाते हुए पराठे को हमें अच्छे से सेक लेना है। तो आप देख सकते हैं जैसे ही मैंने इसमें घी लगाया पराठा फूल गया है। तो इसी तरीके से दोनों तरफ पलटते हुए दबाते हुए पराठे को हम सेक लेंगे। पराठा यहाँ पर हमारा सिक गया है। तो चलिए अब हम थाली परोस लेते हैं। तो थाली में रखेंगे तैयार की हुई दही के आलू की सब्जी और अपने पराठे।
ये हो गई है थाली यहाँ पर हमारी व्रत की खाने के लिए तैयार। दोस्तों, इस थाली को आप आज ही बनाकर खाइए। रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। जुड़े रहिए आप मेरे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।